जय महाकाल दोस्तों, कैसे हैं आप लोग? आशा करता हूँ भले चंगे होंगे, मज़े में होंगे। दोस्तों, जीवन में कई क्षण ऐसे आ जाते हैं जब एकाएक पैसों की आवश्यकता हो जाती है। कुछ ही घंटों में या कुछ ही दिन में पैसों की आवश्यकता होती है और ये रकम छोटी मोटी नहीं होती है, बड़ी रकम होती है। कई प्रसंग, कई घटनाएँ ऐसी जीवन में घट जाती हैं कि जिसके चलते व्यक्ति को एकाएक पैसों की आवश्यकता हो जाती है। चाहे व्यक्ति के पास कितना ही पैसा क्यों ना हो, लेकिन वो पैसा कम पड़ जाता है। जिस व्यक्ति के पास जितना अधिक पैसा होता है, उसकी ज़रूरत भी उतनी ही बड़ी होती है। जिस व्यक्ति का प्यास में कम गुजरान है, उसकी आवश्यकता भी उसी के हिसाब से होती है। तो कहने का तात्पर्य, आपकी जितनी भी आवश्यकता होती है, उस समय आपके पास में जो पैसा है वो कम पड़ जाता है। और ऐसे समय पे जब व्यक्ति सभी तरफ पैसों के लिए जब वो जाता है, आस लगा करके जाता है, तो उसकी आशा जो है वो फलीभूत नहीं हो पाती है। तो ऐसे समय पे उसको देवीय शक्ति की आवश्यकता होती है और ऐसी देवी शक्ति की मदद के लिए मैंने काफ़ी नंबर्स दिए हैं और इससे काफ़ी लोगों के काम भी बने हैं। आज ऐसा ही एक और मैं नंबर आपको बताने वाला हूँ कि यदि आपको तत्काल पैसों की ज़रूरत पड़ जाए, यदि आपको एकाएक आवश्यकता हो जाए पैसों की, तो इन नंबर्स को यदि आप, जैसा मैं बता रहा हूँ, इस तरह से यदि आप ध्यान करके बोलेंगे तो कोई ना कोई व्यक्ति अवश्य ही आपकी मदद के लिए आएगा, आपकी हेल्प के लिए आ जाएगा। या तो आप जहाँ जहाँ भी जाएंगे पैसों के लिए, उन्हीं में से कोई ना कोई व्यक्ति ज़रूर आपको जितना पैसा चाहिए उतने पैसे की मदद कर ही देगा। तो दोस्तों, यदि आप हमारे चैनल में नए हैं तो मैं आपको बता दूं कि हम इस चैनल के माध्यम से हमारे प्राचीनतम ग्रंथों में छुपे हुए कई ऐसे गूढ़ रहस्य हैं जिसके बारे में जानकारी प्रदान करते हैं। तो यदि आप भी इसी तरह की जानकारी में रुचि रखते हैं तो अभी हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए और बेल आइकन को प्रेस कर दीजिए। इससे हमारे द्वारा बताए गए उपाय आप तक आसानी से और तेज़ी से पहुंचेंगे। ठीक है, तो चलिए दोस्तों, बताता हूँ वह उपाय कि यदि आपको एकाएक तत्काल में पैसों की आवश्यकता हो जाती है कि जिसके लिए आपकी व्यवस्था नहीं हो पाती है या आपके पास जो जमा पूंजी है वो कम पड़ जाती है, तो ऐसे समय पे आप क्या करें, कौन सी देवी शक्ति की आप मदद लें। इसके लिए कई व्यक्ति, जैसे कई लोगों का आपने सुना होगा कि वो अपने कुल देवी कुल देवता की पूजा करते हैं, कई लोग मन्नतें मांगते हैं, कई अलग-अलग तरह से लोग अपने तरीके से गुहार लगाते हैं उस शक्ति की जो शक्ति आपकी मदद कर सकती है, क्योंकि इस समय आपकी शक्ति कम पड़ रही है, छोटी पड़ रही है, आपकी अपनी ताकत से काम नहीं बन पा रहा है।
तो आज मैं भी आपको एक ऐसा ही नंबर बता रहा हूँ कि इस नंबर को यदि आप बोलते हैं लगातार तो आपको अवश्य ही कहीं ना कहीं से मदद ज़रूर मिल जाएगी। तो जो नंबर है वो मैं बता दूं। देखिए, जो अचानक पैसा है, अचानक पैसा यदि आपको चाहिए तो अचानक पैसा आपको राहु दिला सकता है। तो इसके लिए आपको चार का जो अंक है इसको राहु का अंक भी माना जाता है, तो आपको चार का अंक बोलना है। दूसरा है गुरु का अंक। गुरु जो आपसे बड़ा है वो आपकी मदद कर सकता है। तो आपको जो दूसरा अंक है गुरु का अंक, वो बोलना है तीन का अंक। देखिए, जैसे मैं बता रहा हूँ आपको बिल्कुल वैसे ही बोलना है। जैसे मैंने कहा चार का अंक तो आपको ध्यान करना है राहु का। यदि मैं कह रहा हूँ तीन का अंक, आप सोच रहे हैं तीन का अंक, तो आपको गुरु का ध्यान धरना है। इसके बाद मैं आपको बताता हूँ सात का अंक। सात का अंक लाभकारी अंक है। जिस किसी भी व्यक्ति के साथ में यह अंक रहता है, सात के नंबर वाले जिस किसी भी व्यक्ति के मित्र रहते हैं या सात के अंक की कोई चीज़ आपके साथ में है तो आपके साथ में हमेशा शुभ होगा। पैसों की आपके पास में कमी नहीं होगी। ऐसे व्यक्ति या वस्तु को आप कहीं लेके जाएंगे तो आपको मान सम्मान मिलेगा, आपका काम उस समय के लिए निकल जाएगा। जो तो तीसरा अंक है वो है सात का अंक। तो जो आपको अंक है जो लगातार बार बार बोलना है वो है चार, तीन और सात, राहु, गुरु और लाभकारी अंक। ये आपको याद करते हुए इन अंकों को आपको लगातार लगातार बोलना है और आपकी जो तकलीफ़ है उसको आपको याद करना है। आपको जो पैसे चाहिए, रकम चाहिए, आपको उसके बारे में सोचना है। और यदि आप किसी से मिलने के लिए जा रहे हैं, कहीं आप पैसे लेने के लिए जा रहे हैं, किसी से मदद लेने के लिए जा रहे हैं, पैसों के मामले में यदि आप किसी से मदद लेने के लिए जा रहे हैं तो इस अंक को बोलते हुए निकलें घर से। और यदि घर से बाहर निकल रहे हैं तो एक काम और करें कि अपनी नाड़ी चेक कर लें। जो नाड़ी जिस आपके छिद्र में से श्वास आ रही हो उसी कदम को घर से पहले दहलीज से बाहर रखें और इस नंबर को बोलते हुए जाएं। आप वहाँ जाएंगे, खाली हाथ वापस नहीं आएंगे, आपका काम बन जाएगा। ठीक है। तो यदि आपको तत्काल पैसों की ज़रूरत पड़ जाए और कहीं से आपको मदद न मिल रही हो, समय कम हो, तो इन नंबर्स को आप बोलना शुरू कर दें, आपका काम बन जाएगा। ठीक है। तो चलिए दोस्तों, अब इसी उपाय के साथ मुझे दीजिए विदा और आप लोग देखते रहिए DIVYA PRAKASH और अपने जीवन में लाभान्वित होते रहिए। धन्यवाद।